दिल्ली पुलिस ने नाबालिग पहलवान के यौन उत्पीड़न मामले में बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह को क्लीन चिट दे दी है। जी आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ 7 पहलवानों द्वारा लगाए गए यौन उत्पीड़न के आरोपों में गुरुवार को 2 अदालतों में चार्जशीट दाखिल की। एक चार्जशीट 6 बालिग महिला पहलवानों की शिकायत पर दर्ज केस में राउज एवेन्यू कोर्ट में दाखिल की गई, जबकि दूसरी चार्जशीट पटियाला कोर्ट में नाबालिग की शिकायत पर दर्ज केस में दाखिल की गई। नाबालिग द्वारा लगाए गए आरोपों में दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण को क्लीन चिट दे दी है। दरअसल 7 महिला पहलवानों ने 21 अप्रैल को दिल्ली पुलिस में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न की शिकायत की थी। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने 28 अप्रैल को बृजभूषण के खिलाफ 2 मामले दर्ज किए थे। पहला मामला 6 बालिग महिला पहलवानों की शिकायत पर था, जबकि एक केस नाबालिग की शिकायत पर पोक्सो एक्ट के तहत दर्ज किया गया था। आपको बता दें कि बृजभूषण पर यौन शोषण का केस दर्ज कराने वाली नाबालिग महिला पहलवान ने अपना बयान बदल दिया था। अपने बयान में पहले जहां नाबालिग महिला पहलवान ने बृजभूषण पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था, तो वहीं अब वह अपने बयान में बदलाव करते हुए कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष पर भेदभाव का आरोप लगाया है। नाबालिग ने मजिस्ट्रेट के सामने दिए गए अपने पहले बयान में यौन शोषण की बात कही थी, जबकि दूसरे बयान में नाबालिग ने यौन शोषण का आरोप वापस लेते हुए कहा कि मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था, मैंने बहुत मेहनत की, मैं डिप्रेशन में थी, इसलिए मैंने गुस्से में यौन उत्पीड़न का मामला दर्ज कराया था। आपको बता दें कि विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया के नेतृत्व में तमाम पहलवान कुश्ती संघ के अध्यक्ष और बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ मोर्चा खोले हुए थे। पहलवान यौन उत्पीड़न के मामले में बृजभूषण की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे। हाल ही में पहलवान ने खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से मुलाकात की थी। इस दौरान खेल मंत्रालय द्वारा मिले आश्वासन के बाद पहलवानों ने 15 जून तक अपना आंदोलन रद्द कर दिया था। बताया जा रहा है कि खेल मंत्री की ओर से पहलवानों को आश्वासन दिया गया था कि 15 जून तक सिंह के खिलाफ चार्जशीट दायर की जाएगी और भारतीय कुश्ती महासंघ के चुनाव जून के अंत तक होंगे। हालांकि कुश्ती संघ के चुनाव के लिए 6 जुलाई की तारीख तय की गई। इसके साथ ही अनुराग ठाकुर ने 28 मई को हुए बवाल को लेकर पहलवानों पर दर्ज केस वापस लेने का आश्वासन दिया था। बताया जा रहा है कि विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया समेत तमाम पहलवानों ने 23 अप्रैल से 28 मई तक जंतर मंतर पर धरना दिया था। पहलवानों ने 28 मई को जंतर मंतर में नई संसद भवन तक मार्च निकाला था। इसी दिन पीएम नरेंद्र मोदी नई संसद भवन का उद्घाटन कर रहे थे। ऐसे में पुलिस ने मार्च की अनुमति नहीं दी थी। इसके बावजूद जब पहलवानों ने मार्च निकालने की कोशिश की तो पुलिस के साथ इनकी हाथापाई और धक्का मुक्की हुई थी। इसके बाद पुलिस ने 28 मई को पुलिस ने पहलवानों को धरना स्थल से हटा दिया था। इसके साथ ही पुलिस ने बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक और विनेश फोगाट पर मामला दर्ज किया था। चुनाव प्रक्रिया के तहत निर्वाचन मंडल में दिए गए नाम की तारीख 19 जून तक तय की गई है। इसके बाद 22 जून को तैयारी करने की सूची जारी की जाएगी। नामांकन दाखिल करने की अंतिम तिथि 23 जून को होगी। वहीं नामांकन का प्रदर्शन 27 जून को किया जाएगा। इसके बाद 28 जून को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। इसी दिन ही लिस्ट भी जारी की जाएगी। आपको बता दें कि 28 जून से लेकर 1 जुलाई तक नामांकन वापस लिए जाएंगे। इसके बाद जुलाई में चुनाव होगा। Bureau report, India 24x7 live TV.